ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। कि वीडियो वृषभ यानी कि TAURUS के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह वीडियो है वृषभ के अगस्त 2023 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा अगस्त का महीना वृषभ के लिए? जो मेरा मासिक राशिफल होता है वो प्रमुखतः जीवन की जो मुख्य चीज़ें होती हैं, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, students, इन सब पे आधारित होता है। कहाँ से देखिए राशिफल? लग्न राशि और चंद्र राशि से अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते टेक्निकली। आपके ऊपर है आप कहाँ से ऑब्जर्व करना चाहते हैं। मेरा हमेशा से मानना है कि यदि आपको अपनी लग्न राशि पता है वहाँ से देखिए, नहीं पता तो चंद्र राशि से भी गाइडेंस के लिए देख सकते हैं। इन शॉर्ट, यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि वृषभ है, गाइडेंस के लिए दोनों ही इस राशिफल को ऑब्जर्व कर सकते हैं। वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी अवश्य बताऊंगा। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण वीडियो का। शुरुआत सामान्य विश्लेषण से करते हैं। देखिए, महीना बहुत महत्वपूर्ण और बहुत बदलाव लेकर आने वाला है। कारण क्या है, महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि ये महीना ऐसा है जहाँ पे बहुत सारे ग्रह वक्री होंगे। शनि वक्री ऑलरेडी थे, शुक्र वक्री हो गए हैं, शुक्र लग्न के स्वामी हैं और पतित भी हो जाएंगे, यानी कि पिछली राशि में गिर जाएंगे सात अगस्त के आसपास। बुध भी महीने के अंत में जाकर वक्री हो जाएंगे। राहु केतु तो वक्री होते ही, यानी कि एक तरह से देखें तो कुंडली का बैलेंस थोड़ा सा बदल रहा है, यानी कि वक्री ग्रह ज़्यादा हो रहे हैं। तो जब ग्रह वक्री होते हैं इतने सारे तो ऊर्जा बदलती है और जीवन में बड़े बदलाव आते हैं, कुछ अच्छे और कुछ बुरे। तो इन सब चीज़ों की चर्चा करेंगे। और इस महीने एक और महत्वपूर्ण चीज़ होगी कि देखिए, बृहस्पति सितंबर में वक्री हो जाएंगे, लेकिन कोई भी ग्रह एकदम वक्री नहीं होता, पहले स्पीड धीरे होती है। तो बृहस्पति की भी स्पीड, देवगुरु बृहस्पति की जो गति है वो भी थोड़ी मंद हो जाएगी। तो कई चीज़ों का प्रभाव इस महीने आपके जीवन पर पड़ने वाला है। सबसे पहले लग्न को देखेंगे। लग्न में कोई भी ग्रह नहीं है, ना ही कोई ग्रह आएगा और ना ही किसी ग्रह की दृष्टि है लग्न पर। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि प्रभाव नहीं रहेगा। लग्न तो जीवन का बेस होता है, लग्न तो ज्योतिष में सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है। तो लग्न से अगर केंद्र में देखें तो बहुत सारे ग्रह रहेंगे। एक, चार, सात, दस ये केंद्र भाव होते हैं, इनको विष्णु स्थान भी कहा जाता है और जीवन के स्तंभ होते हैं। केंद्रों में अगर क्रूर ग्रह होते हैं तो व्यक्ति आगे बढ़ता है। इस महीने देखें तो शनि आपके केंद्र में है, मंगल आपके केंद्र में है और सूर्य भी आपके केंद्र में आ जाएंगे और उसके साथ ही शुक्र वक्री भी रहेंगे केंद्र में और बुध भी लंबे समय तक आपके केंद्र में ही रहेंगे। अधिकतम ये सारी चीज़ें चौथे घर में हो रही है और शनि दसवें घर में बैठे हैं। तो जीवन में आगे बढ़ने के अवसर मिलेंगे, जीवन में रुकावटें दूर होंगी, कॉन्फिडेंस वापस आएगा, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस वापस आएगा, सेल्फ रिस्पेक्ट वापस आएगी और आप कई ऑब्स्टिकल्स इस महीने आराम से सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि चौथा भाव भी केंद्र है, लेकिन वो इमोशंस का स्थान भी है, वो फैमिली का स्थान भी है, प्रॉपर्टी का स्थान भी है, घर का स्थान भी है, यानी कि इन सब चीज़ों से संबंधित आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। यानी कि घर में पैसा आएगा, घर में स्थिरता आएगी, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, वाहन खरीद सकते हैं, इमोशनल स्टेबिलिटी भी आएगी। वैसे इमोशनली स्टेबल होते हैं, स्थिर स्वभाव होता है वृषभ का, इमोशनली स्टेबल होते हैं, इमोशनली स्ट्रांग होते हैं और अच्छे अच्छे इमोशनल निर्णय भी ले ले सकते हैं। लेकिन क्योंकि चौथा भाव इस इस बार और स्ट्रांग हो जाएगा, यानी कि इमोशनली भी आप और स्ट्रांग हो जाएंगे। और आज का टाइम वही है जहाँ पे इमोशनली स्ट्रांग व्यक्ति ही सर्वाइव कर पाता है, अदरवाइज तो थोड़ी प्रॉब्लम रहती है। जब लग्न पर कोई ग्रह का प्रभाव नहीं रहता तो लग्न के स्वामी को और देखना चाहिए। लग्न के स्वामी देखिए आपके शुक्र हैं, वक्री तो हैं <clears throat> और इस महीने वो पतित भी हो जाएंगे, यानी कि पिछली राशि में भी गिर जाएंगे। जब कोई ग्रह वापस पिछली राशि में जाता है तो आपको चीज़ों को सुधारने का अवसर देता है, आपको वो जो अपॉर्चुनिटीज़ हाथ से निकल गई थी वो वापस देता है। वो आपके ऊपर है कि आप उसका कितना लाभ उठाते हैं। देखिए आमतौर पर ग्रह आगे ही बढ़ते हैं राहु केतु को छोड़कर, लेकिन खुद आप सोचिए कि कोई ग्रह वापस जा रहा है, हम वापस क्यों जाते हैं? चीज़ों को सुधारने के लिए। हम वापस क्यों जाते हैं? जो चीज़ें खराब हो गई थी उनको ठीक करने के लिए। इसलिए शुक्र जो आपके लग्न के स्वामी हैं वो वापस जाएंगे कर्क राशि में, यानी कि आपके लग्न से तीसरे भाव में, आपको कई चीज़ों को ठीक करने का अवसर देंगे। भाई बहनों से संबंध बिगड़ गए थे, होता है, उसको ठीक करने का आपको मौका मिलेगा। कुछ इच्छाएं पूरी नहीं कर पाए थे, उन इच्छाओं को पूरे करने का मौका मिलेगा। कुछ यात्राओं पर नहीं जा पाए थे, उन यात्राओं पर जाने का मौका मिलेगा। कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। ये सारी चीज़ें आपके लिए शुक्र महाराज पतित होकर अवश्य देंगे। लेकिन ग्रह पतित होता है तो कुछ नेगेटिव भी होता है। नेगेटिव ये हो सकता है कि इस महीने आपके अंदर एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा आ जाएगी और वो ओवर एक्साइटमेंट के चक्कर में अपना कुछ नुकसान करा सकते हैं। उस पर आपने नियंत्रण रख लिया <clears throat> तो अधिकतम तो आपको शुक्र महाराज का वक्री होना और पतित होना अच्छा ही रिजल्ट अवश्य देकर जाएगा। बाकी ग्रहों की स्थिति देखें तो वो भी आपके लिए थोड़ा बहुत अच्छी ही दिख रही है। शनि महाराज योग कारक होने के नाते दसवें घर में है और अब अतिवक्र हो चुके हैं, यानी कि प्रमोशन अगर रुक गई थी तो वापस उसकी अपॉर्चुनिटी आ सकती है। और अगर आप जॉब चेंज करने के बारे में सोच रहे थे, स्पेशली अगर आप स्थान परिवर्तन के साथ देख रहे थे, यानी कि आप चाहते थे कि आपकी जॉब चेंज हो और स्थान भी कुछ अलग हो, तो उन लोगों के लिए जो महीना है बहुत अच्छा है कार्यक्षेत्र में। ओवरऑल ये जो महीना है आपके जीवन में बहुत बड़े बड़े महत्वपूर्ण चेंजेस लेकर आने वाला है। कई बार होता है कि हम सोचते रहते हैं कि हाँ ये बदलाव करेंगे, वो बदलाव करेंगे, लेकिन कर नहीं पाते क्योंकि समय अनुकूल नहीं होता। लेकिन ये वो समय है, ये वो महीना है, जो भी आप चेंजेस अपने जीवन में सोच कर बैठे थे कि हाँ ये बदलना है, वो बदलना है, ये करना है, उसमें से अधिकतम चीज़ें आप पूर्ण कर पाएंगे।
क्योंकि शुक्र जो लग्न के स्वामी हैं इसलिए उनकी महत्वता और बढ़ जाती है आपके लिए। वो तीसरे भाव में होंगे। तीसरा भाव उपचय स्थान है, यानी कि आप अपने साहस से, अपने परिश्रम से, अपने पराक्रम से बहुत बड़े बड़े महत्वपूर्ण कार्य इस महीने में पूर्ण कर लेंगे, अच्छा कर लेंगे। प्रॉपर्टी खरीदने के लिए जैसा मैं बता ही चुका हूँ, ये महीना बहुत श्रेष्ठ है, तो इस महीने का आपको लाभ उठाना है। बृहस्पति की स्थिति में थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। बृहस्पति धीमे हो जाएंगे, मंद हो जाएंगे बारहवें घर में, इसीलिए थोड़ा सा अपनी सेहत का ध्यान दीजिएगा, क्योंकि बारहवां भाव दो जिसमें राहु ऑलरेडी है और एक ग्रह मंद भी हो रहे हैं और लग्न के स्वामी शुक्र वो पतित भी हो रहे हैं, यानी कि बारहवां घर एक्टिवेट हो गया आपका, आपके लग्न के स्वामी वक्री हो गए, तो सेहत आपकी इस महीने अचानक से बिगड़ सकती है। तो सबसे ज़्यादा जो ध्यान आपको इस महीने देना है वो है अपनी हेल्थ का, अपनी सेहत का। कुछ विशेष प्रिडिक्शंस मेरी तरफ से। इस महीने अकेलेपन का एहसास आपको बहुत रहेगा। भले ही जीवन में बहुत कुछ आप पाएँ, लेकिन अकेलेपन का एहसास रहेगा। आपको उस टाइम पे ज़्यादा रिएक्टिव नहीं होना, धैर्य दिखाना है। बदलाव बहुत सारे आएंगे, लेकिन अचानक से कोई निर्णय नहीं लेना। ऐसा नहीं कि सोचा और काम कर दिया, नहीं, थोड़ा सा उसको एनालाइज कीजिएगा। अचानक से लिया गया निर्णय, अचानक से लाया गया बदलाव थोड़ा सा नेगेटिव हो सकता है। आपको अपने मन की बात सुननी है इस महीने, आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस बढ़ाना है, आपको जीवन को एक नए पर्सपेक्टिव से देखना है और जो भी आप करें वो प्लानिंग करके करना है, स्टेप बाय स्टेप करना है। ऐसा नहीं कि एकदम सब कुछ कर दिया, स्टेप बाय स्टेप ऑर्गेनाइज तरीके में इस महीने आगे बढ़ेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अदरवाइज थोड़ी कठिनाइयाँ हो सकती हैं। कुछ विशेष योग जो आपके लिए बन रहे हैं, शनिदेव पंच महापुरुष योग बनाकर बैठेंगे शश नाम का, अच्छा है। सनफा योग बन रहा है आपके लिए, ये भी अच्छा है। इससे बुद्धिमत्ता भी होती है और नए आइडियाज़ भी आते हैं, पैसा भी आता है। कहल योग थोड़ा गुस्सा दिलाएगा, ये महीने के शुरुआती भाग में रहेगा। और लक्ष्मी योग भी आपका बन रहा है, यानी कि पैसा भी भरपूर आएगा। कुछ नेगेटिव पॉइंट, स्ट्रेस को हैंडल करना सीखिएगा। इस महीने कुछ ऐसे पॉइंट्स आएंगे जहाँ पे स्ट्रेस एकदम आएगा, अनएक्सपेक्टेड वे में आएगा, वहाँ पे आपको हैंडल करना है, क्योंकि स्ट्रेस हैंडल अगर हम नहीं कर पाते तो थोड़ी प्रॉब्लम बढ़ती है। इसके साथ ही ओवर थिंकिंग बहुत बढ़ जाएगी, क्योंकि लग्न के स्वामी वक्रीय हैं, पतित भी हो रहे हैं, तो लग्न के स्वामी का तो प्रभाव हर चीज़ पर होता है। तो पुरानी चीज़ें ज़्यादा सोचना शुरू कर देंगे, वहाँ से आपको निकलना है, उस जोन से आपको बचना है। और इसके साथ ही कुछ सरकारी कार्य जो आपके अटक रहे थे वो भी अगर आप इस महीने पूर्ण नहीं कर पाए तो उसके कारण भी थोड़ी दिक्कत परेशानी हो सकती है। और हर जगह पे सही होने की आदत, ये भी आपके लिए पर्सनल लाइफ में स्पेशली प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। हम हर जगह पे सही नहीं हो सकते, अगर गलती होती है और वो नहीं मानना, पर्सनल लाइफ में स्पेशली कह रहा हूँ, वो आपके लिए इस महीने थोड़ा प्रॉब्लम दे सकता है। चलते हैं करियर की तरफ। करियर के लिए महीना ठीक ठाक है। शनि क्योंकि दसवें घर के स्वामी हैं, दसवां भाव करियर का होता है, वहीं पर बैठे हैं, अच्छा है। वक्री हैं, यानी कि चीज़ें थोड़ी स्लो अवश्य होगी होंगी कार्यक्षेत्र में, लेकिन ओवरऑल ये वक्री शनि आपको अच्छा रिजल्ट भी दे सकते हैं। नई अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती है। जॉब चेंज करने के लिए महीना बहुत अच्छा है, क्योंकि वक्री शुक्र भी इस महीने दसवें भाव पर दृष्टि डालेंगे कुछ समय के लिए, और फिर शुक्र पतित भी हो रहे हैं, यानी कि पिछली राशि में गिर जाएंगे। और शुक्र लग्न के स्वामी हैं, तो लग्न के स्वामी का तो हर चीज़ पर प्रभाव रहता है। तो जॉब चेंज जो लोग करना चाहते थे उनके लिए महीना बहुत अच्छा है। नए ऑफर आ सकते हैं, नई अपॉर्चुनिटी आ सकती है। अगर हम दसवें भाव से सप्तम को देखें तो बहुत सारे ग्रह वहाँ पे रहेंगे, मंगल होंगे, बुध होंगे, पहले शुक्र भी होंगे, फिर सूर्य भी आ जाएंगे। यानी कि रिकग्निशन भी आपको इस महीने प्राप्त हो सकता है। बस क्योंकि मंगल पहले दिग्बल पूरा लूज कर देंगे और फिर सूर्य भी दसवें घर में आ जाएंगे, उनका भी दिग्बल खत्म हो जाएगा, तो अथॉरिटी थोड़ी आपकी क्वेश्चन हो सकती है। यानी कि जो लोग बड़ी पोस्ट पे काम करते हैं उनके लिए महीना थोड़ा कष्टकारी हो सकता है, क्योंकि आपके ऑर्डर्स आपके जूनियर्स में भी ढंग से नहीं सुने। अदरवाइज ये महीना करियर के संदर्भ में ठीक है, क्योंकि शुक्र तीसरे घर में जा रहे हैं वापस, जो दसवें स्थान से छठा है, यानी कि आप बहुत कॉम्पिटिटिव रहेंगे, ऑफिस पॉलिटिक्स को हैंडल कर पाएंगे और अपने पोटेंशियल से, अपने स्किल से इस महीने कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं। केतु क्योंकि अर्थ त्रिकोण में है, दो छः दस ये भाव करियर के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं, क्योंकि दसवें से त्रिकोण भी है और वैसे भी अर्थ त्रिकोण है। तो आपको इस महीने अपने कार्य क्षेत्र में कुछ नया सीखने का अवसर मिलेगा। लेकिन एक चीज़ बस कहूँगा कि आपसे कार्य डिले बहुत होंगे इस महीने, आपके कार्य डिले आपकी अपनी गलती से बहुत होंगे। उस चीज़ के कारण कार्य क्षेत्र में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, आपका नाम भी खराब हो सकता है। तो अपनी तरफ से आपको एकदम सजग रहना है, अपनी तरफ से एकदम आपको एक्टिव रहना है। कुछ स्पेशल प्रेडिक्शन मेरी तरफ से, ये महीने बड़े बदलाव करियर में लाने के हैं। जैसे मैंने कहा जॉब चेंज भी हो सकती है, हो सकता है आपका डिपार्टमेंट भी इस महीने अचानक से चेंज कर दिया जाए। इस महीने जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा है। इस महीने जितना संबंध अच्छे बना के रखेंगे कलीग्स के साथ उतना अच्छा है। और इस महीने आपको ऑफिस पॉलिटिक्स को भी हैंडल करना सीखना पड़ेगा, क्योंकि जो लोग काम करते हैं कहीं ना कहीं उसका शिकार कभी ना कभी बनते हैं। लेकिन ये महीना ऐसा है कि आपको ऑफिस पॉलिटिक्स का शिकार नहीं बनना, ऑफिस पॉलिटिक्स को अपने काम में ज़्यादा इंटरफेरेंस नहीं देने देनी, आपको थोड़ा डिप्लोमेटिक बनकर उस चीज़ को हैंडल करना है। ऐसा बहुत लग रहा है, बहुत संभावना दिख रही है कि इस महीने के मध्य भाग के बाद या अंत तक आते आते आपके करियर में कुछ बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है, कोई बहुत बड़ी अचीवमेंट हो सकती है, कुछ बहुत अच्छी न्यूज़ आपको आपके करियर के संबंध में मिल सकती है। नेगेटिव पॉइंट्स क्या हो सकते हैं? आ, अपने फैमिली के इशू या पर्सनल लाइफ के इशू ऑफिस में डिस्कस करना, उसकी संभावना थोड़ी इस महीने बन जाती है। वो आपके करियर में प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगा क्योंकि उसका फ़ायदा उठा उठाया जा सकता है। थोड़ा रिजिडिटी यानी कि बहुत अड़ियल स्वभाव थोड़ा सा आपका हो जाएगा और वो कार्य क्षेत्र में ज़्यादा काम नहीं करता, क्योंकि आप भले ही किसी भी पोस्ट पे हो, आप जॉब ही कर रहे हैं वहाँ पर और आपको रिप्लेस किया जा सकता है।
इसीलिए रिजिडिटी यानी कि अड़ियलपना कि मेरे हिसाब से ही काम हो, वो इस महीने थोड़ा आपको प्रॉब्लम क्रिएट, आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, तो थोड़ा फ्लेक्सिबल रहिएगा। और इसके साथ ही ढंग, अगर कोई प्रेजेंटेशन आदि का काम करते हैं, वहाँ पे अपनी बात को ढंग से नहीं रख पाना, वो भी आपका नाम, आपकी छवि थोड़ा सा खराब कर सकता है। तो यदि आपका स्पेशली कम्युनिकेशन बेस्ड कुछ कार्य है तो अपनी वाणी और अपने कम्युनिकेशन पर इस महीने आपको काम करना है। ओवरऑल देखो तो महीना ठीक है, जो नेगेटिव बातें मैंने कही उनका ध्यान रखिएगा। यदि आप इवेंट मैनेजमेंट से जुड़ा, यदि आप IT sector से जुड़ा, यदि आप दवाइयों से संबंधित या मेडिकल फील्ड से संबंधित कुछ कार्य करते हैं, या फिर बच्चों से संबंधित कुछ फील्ड में आप कार्य करते हैं, तो आपके लिए महीना अच्छा है। चलते हैं बिजनेस की तरफ। बिजनेस के लिए महीना अच्छा है, बिजनेस के लिए महीना ठीक है। सप्तम भाव पहले बिजनेस के लिए देखा जाता है। सप्तम भाव के स्वामी स्वामी मंगल हैं और वो पहले केंद्र में रहेंगे, फिर 18 तारीख के आसपास वो त्रिकोण में आ जाएंगे, यानी कि पंचम भाव में, जो सप्तम से ग्यारहवां स्थान है, यानी कि बिजनेस में लाभ अवश्य होगा। सप्तम को योग कारक शनि भी देख रहे हैं, ये भी एक अच्छी चीज़ है, आपके योग कारक है जो यानी कि वृषभ के लिए। और सप्तम से दसवां भाव यानी कि लग्न से चौथा, वो काफ़ी एक्टिवेट रहेगा, यानी कि काम मिलता रहेगा, काम बढ़ेगा, पैसा आपके पास अवश्य आएगा। तो बिजनेस के लिए देखें तो महीना बहुत अच्छा है। सप्तम से छठे में बृहस्पति धीरे हो जाएंगे, यानी कि कुछ कार्य आपके डिले हो सकते हैं, कुछ कार्य आपके अटक सकते हैं। अगर मशीनरी आदि का स्पेशली काम है आपका, ऑटोमोबाइल सेक्टर का काम है, जहाँ पे मशीन इन्वॉल्व हो गई, उन लोगों को थोड़ा ध्यान रखना है, क्योंकि इस महीने आपकी जो मशीनरी है उसमें अचानक से प्रॉब्लम आ सकती है। तो फ्लेक्सिबल रहेगा, तैयार रहेगा कि हाँ ऐसा कोई बड़ा प्रॉब्लम आ सकता है जिसके कारण टाइम वेस्ट हो सकता है, पैसा वेस्ट हो सकता है, लेबर मैन पावर वेस्ट हो सकती है, तो वो एक प्रॉब्लम हो सकती है। अदरवाइज तो महीना ठीक है। आ, क्योंकि सप्तम भाव से केंद्र स्थान यानी कि चौथा और दसवां बहुत एक्टिवेट हैं, यानी कि इस महीने बिजनेस में कोई बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट, कोई बहुत बड़ा काम आपको मिल सकता है जो लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा खासा पैसा अवश्य देकर जाएगा। तो महीना बिजनेस के संदर्भ में आपका अच्छा है। मंगल जो कि खुद सप्तम के स्वामी है, उनकी दृष्टि भी 18 तारीख तक बनी रहेगी, यानी कि रुकावटें भी आपकी दूर होंगी। आ, कुछ स्पेशल प्रेडिक्शन मेरी तरफ से, इस महीने अपने बिजनेस के बारे में और जानने का प्रयास कीजिएगा। इस महीने अगर आपके पार्टनर्स हैं बिजनेस में, उनसे कम्युनिकेशन बढ़ाइएगा, नए काम ढूंढिएगा, नई पॉसिबिलिटीज़, नई संभावनाएं ढूंढिएगा, और अपने बिजनेस के मार्केटिंग पर किस तरह से आप अपने बिजनेस को प्रेजेंट करेंगे, क्योंकि कंपटीशन तो होता ही है, एक तरह का बिजनेस कई लोग करते हैं, लेकिन मार्केटिंग आज के टाइम में बहुत महत्वपूर्ण हो गई है, तो उस पर आपको फोकस करना है। एक्साइटमेंट बहुत रहेगी इस महीने, उसको थोड़ा कंट्रोल करना है, और जो छोटे-छोटे बिजनेस के एस्पेक्ट पूरे नहीं हो रहे थे, जो छोटे-छोटे काम अटक रहे थे, उनको भी पूरा करने का प्रयास करना है। इस महीने जितना फ्लेक्सिबल रहेंगे अपने बिजनेस में, उतना आपके लिए अच्छा रिजल्ट होगा। कुछ नेगेटिव पॉइंट्स, नए एसोसिएट्स या नए पार्टनर्स इस महीने एटलीस्ट उनको अपने बिजनेस में ऐड मत कीजिएगा, प्रॉब्लम होगी। बातचीत कर सकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट आदि शुरू कर सकते हैं, क्या टर्म्स एंड कंडीशन होगी, लेकिन वो चीज़ इस महीने स्टार्ट मत कीजिएगा, हो सकता है आगे चलकर सिनेरियो बदल जाए। इसके साथ ही अपने बिजनेस के बेसिक्स पर काम ना करना, बिजनेस के जो मूल तत्व होते हैं उन पर काम ना करना, वो प्रॉब्लम दे सकता है। और इस महीने थोड़ा एग्रेसिव भी रहेंगे, जिसके कारण आपका अपने क्लाइंट से भी और अपने पार्टनर से भी झगड़ा हो सकता है। तो इन सब चीज़ों पर आपको थोड़ा नियंत्रण बनाकर रखना है। अदरवाइज महीना ठीक है। यदि आप food industry, wine industry, food and beverage जिसको बोल लीजिए, गारमेंट इंडस्ट्री, एनिमल प्रोडक्ट्स, इनसे जुड़ा कुछ काम करते हैं, कॉस्मेटिक स्पेशली उनसे जुड़ा कुछ काम करते हैं, या फिर टूरिज्म, टूरिज्म इंडस्ट्री से है, तो आपके लिए महीना बहुत अच्छा है। चलते हैं इनकम, इन्वेस्टमेंट, एक्सपेंसेस की तरफ। इनकम की जहाँ तक बात है, ठीक है, महीना लाभ स्थान के स्वामी राहु के साथ बारहवें घर में है। स्पेशली यदि किसी एमएनसी आदि में या बाहर से संबंधित काम करते हैं, महीना बहुत अच्छा रहेगा। धन स्थान के स्वामी आपके बुध बनते हैं, वो केंद्र में रहेंगे, वक्री भी हो जाएंगे, तो हाँ थोड़ा डिले हो सकता है महीने के अंत में पेमेंट्स में या पैसे कमाने के गति में, लेकिन ओवरऑल ये महीना पैसा आपके लिए अवश्य लेकर आएगा। जो लोग पैसा कमाना चाहते हैं, चेष्टा रखते हैं, स्किल्स रखते हैं, तो अपॉर्चुनिटी अवश्य मिलेगी। वो अपॉर्चुनिटी का कितना लाभ उठाते हैं वो आपके पुरुषार्थ पे है, आपके कर्मों पर है। इन्वेस्टमेंट की जहाँ तक बात करें, थोड़ा संभल के रहना पड़ेगा। महीने के शुरुआती दस दिन अवॉइड कीजिएगा, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। बीच के दस दिन फिर भी चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। जो अंतिम दस दिन है यहाँ पर बहुत केयरफुल रहना, यहाँ पर नुकसान हो सकता है। जहाँ तक खर्चों की बात है, खर्चे थोड़े बढ़ेंगे देखिए, क्योंकि बारहवें घर में ऑलरेडी राहु बृहस्पति हैं, अनएक्सपेक्टेड खर्चे हो रहे होंगे। और बारहवें घर के स्वामी मंगल वो भी केंद्र में आ जाएंगे, यानी कि घर पर बहुत खर्चा होगा, घर वालों पर, फर्नीचर पर, इन सब चीज़ों पर, घर की ज़रूरतों पर बहुत ज़्यादा खर्चा होगा। देख लेते हैं किन किन चीज़ों पर इस महीने ज़्यादा खर्चा हो सकता है। जैसे मैंने कहा फर्नीचर, यानी कि कुछ इंटीरियर्स का सामान, पर्दे आदि, घर के पेंट, इन सब चीज़ों पर अत्यधिक खर्चा हो सकता है। यात्राएं बहुत करनी पड़ेंगी अचानक से, हो सकता है आपको या आपके घर वालों को, तो उस पर अचानक से खर्चा बढ़ेगा। और दवाइयों पर, दवाई घर में किसी की तबीयत बिगड़ सकती है, उन चीज़ों पर, दवाई पर, हॉस्पिटलाइजेशन पर, डॉक्टर्स डॉक्टर्स के खर्चे, मेडिकल बिल्स, इन सब चीज़ों पर खर्चा पड़ेगा। और आपको अपने पार्टनर या लाइफ पार्टनर के लिए भी इस महीने थोड़ा सा ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा। तो ओवरऑल पैसा तो कमा सकते हैं, लेकिन खर्चे थोड़े से बढ़ेंगे इस महीने। चलते हैं लव लाइफ की तरफ। सबसे पहले नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करेंगे। और चांसेस हैं इस महीने, पूरे चांसेस हैं कि अगर बातचीत आपकी बंद हो चुकी थी तो दोबारा बातचीत स्टार्ट हो सकती है। थोड़ा क्रिएटिव होना पड़ेगा, थोड़ा समझना पड़ेगा कि क्या पॉइंट था, क्यों बात बंद हुई थी। अपनी गलतियां मानिए, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रहिए। चांसेस हैं कि इस महीने दोबारा बातचीत स्टार्ट हो जाएगी। रिजिड मत होइएगा कि हाँ अभी बात करो, अभी बात करो। प्रोसेस होता है वो एक कि आपको दिखाना पड़ता है कि अपने उन पार्टनर को जिनसे बातचीत बंद हो गई थी कि हाँ आप समझ चुके हैं कि प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि वो अगर अंडरस्टैंडिंग का लेवल हुआ तभी थोड़ी सी बातचीत दोबारा स्टार्ट हो सकती है। जहाँ तक नई रिलेशनशिप की बात है, शुरुआती भाग में तो नहीं, लेकिन अंतिम तक आते आते चांसेस हैं। ज़्यादा ट्राई मत कीजिएगा, ज़्यादा डेस्परेट मत रहिएगा कि हर रिलेशनशिप स्टार्ट ही होना है। उसके कारण क्या होगा ना, जो बनी बनाई फ्रेंडशिप है वो भी खराब खराब हो सकती है, तो उस पर थोड़ा ध्यान देना है। अब आते हैं उन पर जो रिलेशनशिप में है। देखिए, शुक्र वक्री हो रहे हैं, relationship, married life, romance, passion, इन सब के कारक होते हैं। जब वो वक्री होते हैं साल में अधिकतम एक बार ही होते हैं, और वक्री नहीं हो रहे, पतित भी हो रहे हैं, तो सभी के लिए, ना केवल वृषभ के लिए, सभी के लिए मैरिड लाइफ हो, रिलेशनशिप हो, ये महीना थोड़ा कष्टकारी जाएगा। अभी रिलेशनशिप की बात कर रहे हैं तो संभल कर रहना है। इस महीने कई उलझने आएंगी, इस महीने इमोशनली बहुत एग्जॉस्टिव करने वाला ये महीना, एग्जॉस्टेड करने वाला महीना रहेगा। बहुत परेशान कभी कभी हो जाएंगे रिलेशनशिप को लेकर, अपने रिलेशनशिप के फ्यूचर को लेकर बहुत अनसर्टेन हो जाएंगे, क्योंकि शुक्र आपके चौथे घर में वक्री हैं पहले, फिर सात तारीख को गिर जाएंगे तीसरे घर में, और सूर्य के साथ उनकी युति भी हो जाएगी, यानी कि कम्युनिकेशन गैप बहुत आएंगे। तो ये महीना आपको रिलेशनशिप के हिसाब से बहुत सजग रहना है, बहुत केयरफुल रहना है। इमोशंस में बहकर कोई निर्णय नहीं लेना, ध्यानपूर्वक ये महीना आपको बिताना है। कुछ स्पेशल प्रेडिक्शन मेरी तरफ से, ये महीना ऐसा मत कीजिएगा कि हाँ अभी कुछ ठीक चल ही नहीं रहा और आप फ्यूचर प्लानिंग कर रहे हैं। नहीं, अगर अभी प्रॉब्लम है तो पहले उनको सॉल्व कीजिए। अगर अभी प्रेजेंट ही आपका अच्छा नहीं होगा तो हो सकता है साथ में फ्यूचर हो ही ना। तो यहाँ पे ज़्यादा फ्यूचर प्लानिंग नहीं करनी, प्रेजेंट को ठीक करने की कोशिश करनी है, समय के अनुसार आगे बढ़ना है, ज़्यादा एक्सपेक्टेशन अपने पार्टनर से नहीं रखनी, उनके जीवन में इन्वॉल्वमेंट दिखाना है। आपको उनको ये बताना पड़ेगा, उनको दिखाना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा कि हाँ वो आपके जीवन का एक हिस्सा है, वो आपके कर्मों के ऊपर है, आपके ऊपर है कि आप किस तरह से उनको जता पाते हैं ये चीज़ें। और इसके साथ ही पुरानी बातों को भूल के टच मत कीजिएगा। बहुत ज़्यादा संभावना है जाने अनजाने में कुछ पुराना टॉपिक छेड़ देंगे और फिर जो बात ऑलरेडी सेंसिटिव है वो और प्रॉब्लमेटिक हो जाएगी। कुछ नेगेटिव चीज़ें जिनसे बचना है, एनवायरनमेंट थोड़ा अच्छा करके रखिएगा। बहुत ऐसे मोमेंट्स आएंगे इस महीने जहाँ पे डल सा एक एटमॉस्फेयर हो जाएगा और फिर बात और ख़राब हो सकती है, तो अपनी तरफ से एनवायरनमेंट अच्छा कीजिएगा, एटमॉस्फेयर अच्छा रखिएगा और ज़्यादा मेटेरियलिस्टिक चीज़ों से आपको बचना है, उनकी बातों से बचना है। ये महीना ऐसा है जहाँ पे इमोशनल जो एक तत्व है उसको आपको समझना पड़ेगा कि आप दोनों के बीच में इमोशनल एनर्जी क्या है। इन चीज़ों पर आपने काम कर लिया तो आपके लिए जो आ, समय है, महीना है, वो थोड़ा बहुत ठीक हो जाएगा। अदरवाइज जो मैंने प्रॉब्लम्स कही वो दिख सकती हैं। चलते हैं मैरिड लाइफ की तरफ। जहाँ तक मैरिड लाइफ की बात है, ये महीना ठीक ठाक सा रहेगा। जैसा मैंने कहा, शुरू में भी कहा था कि शुक्र वक्री हो रहे हैं, पतित हो रहे हैं। शुक्र मैरिड लाइफ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ओवरऑल सभी के लिए थोड़ा सा सेंसिटिव ये महीना रहेगा, क्योंकि शुक्र वक्री भी हैं, पतित भी हो गए हैं, तो मैरिड लाइफ में थोड़े बहुत उतार चढ़ाव अवश्य आएंगे। सप्तम भाव मैरिड स्थान मैरिड लाइफ के लिए देखा जाता है, क्योंकि मंगल की दृष्टि रहेगी वहाँ पर, तो उस भाव को स्ट्रांग तो करते हैं, लेकिन मंगल चौथे घर में बैठकर ऑलरेडी मंगल दोष बना रहे हैं और मंगल की दृष्टि भले ही वो सप्तम भाव को स्ट्रॉन्ग करे, मैरिड लाइफ के लिए बहुत अच्छी नहीं होती। तो लड़ाई झगड़े बहुत हो सकते हैं, आर्ग्यूमेंट्स बहुत हो सकते हैं, ऑलरेडी शायद उसकी शुरुआत हो चुकी होगी इस महीने और वो चीज़ें देखने को मिलेंगी। और हो सकता है थोड़ी बहुत आपके लाइफ पार्टनर की तबीयत भी ख़राब रहे, क्योंकि मंगल की दृष्टि है सप्तम पर और सप्तम से छठे में राहु है बृहस्पति, और बृहस्पति मंद हो जाएंगे। तो ये वो महीना है जब आपके लाइफ पार्टनर की तबीयत भी थोड़ी सी बिगड़ सकती है, तो उनका ध्यान आपने रखना है। ओवरऑल कहूँ तो शुक्र का वक्री होना, पतित होना, भले ही शुरू में थोड़ा झगड़ा अवश्य कराए, लेकिन ऐसा मुझे लग रहा है कि अगर थोड़ी कम्युनिकेशन बेटर हो तो जो प्रॉब्लम्स आ रही थी मैरिड लाइफ में उनका अंत भी हो सकता है, वो सुलझ भी सकती हैं और कॉम्प्रोमाइज़ भी हो सकता है। क्योंकि सतवें भाव, सातवें भाव से दसवें स्थान में बहुत सारे ग्रह होंगे, तो ईगो क्लैशेस भी इस महीने बहुत ज़्यादा होंगी और इसके साथ ही इन लॉस के कारण भी इस महीने बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होंगी। तो अपने इन लॉस को थोड़ा सा कंट्रोल में रखिएगा, उनका इन्वॉल्वमेंट इस महीने थोड़ा एटलीस्ट अपने मैरिड लाइफ से दूर रखेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कुछ स्पेशल प्रेडिक्शन मेरी तरफ से, ये महीना आपको केयर करना है, आपको अपने लाइफ पार्टनर की केयर करनी है, उनको स्पेशल फील कराना है। जो हो गया सो हो गया, प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन सुधरने का मौका देता है जीवन, सुधरने का मौका देता है भाग्य, और व्यक्ति सुधरना चाहिए जीवन के साथ, समय के साथ। तो अगर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी, आपने कुछ गलत किया था, तो ये महीना एटलीस्ट उसको ठीक करने का प्रयास कीजिएगा। आप अपने लाइफ पार्टनर की केयर करेंगे तो मैरिड लाइफ में एक सकारात्मकता आएगी। जल्दबाजी नहीं दिखानी, गुस्सा नहीं दिखाना, गुस्से पर कंट्रोल रखना है। और इसके साथ ही आपको अपने लाइफ पार्टनर को अपने जीवन का एक हिस्सा बनाना है। एक टीम की तरह आप अगर उनको लेके आगे बढ़ेंगे तो जो नकारात्मकता है, जो सेंसिटिवनेस है, जो संवेदनशीलता है इस महीने की, वो कम अवश्य होंगी। कुछ नेगेटिव पॉइंट्स, बहस मत कीजिएगा, और बहस होती भी है तो अपनी वाणी पर बहुत नियंत्रण रखिएगा, क्योंकि कुछ अपशब्द आप इस महीने कह सकते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें कहते हैं जो कह सकते हैं जो बहुत हर्ट करेंगी, उसके कारण प्रॉब्लम होगी। और इसके साथ ही स्टेगनेशन की बस एक ही चीज़ पर रोज़ बहस हो रही है, एक ही चीज़ पर रोज़ बात हो रही है, एक ही चीज़ पर रोज़ तू तू मैं मैं हो रही है, इन सब चीज़ों से भी आपको बचना है, अदरवाइज मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। स्टूडेंट्स की तरफ चलते हैं। पहले एग्जाम्स की बात कर लेते हैं। शुरुआती दस दिन ठीक है, लेकिन ऑर्गेनाइज रहिएगा, तैयारी पहले कर लीजिएगा। बीच के दस दिन जल्दबाजी से बचना है, जल्दबाजी के कारण अपना काम खराब करेंगे। और जो अंतिम दस दिन है ये थोड़े आपके लिए परेशान करने वाले हो सकते हैं। यहाँ पे कोई एग्ज़ाम है तो थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, फोकस भी बिगड़ सकता है और कोई अड़चनें आ सकती हैं। ये महीना देखिए स्टूडेंट्स के लिए वैसे ठीक है, लेकिन क्योंकि चौथा भाव इतना प्रभावित है, चौथे भाव में बुध भी होंगे जो स्टडी के कारक हैं, चौथे भाव में बुध भी होंगे जो पंचम भाव के स्वामी हैं जो स्टूडेंट्स के लिए होता है, और वही बुध अंतिम भाग में महीने के वक्री भी हो जाएंगे। तो आपको अपनी इमोशनल सेहत पर काम करना है, आपको अपनी मेंटल सेहत पर काम करना है, एकाग्रता पर काम करना है। हो सकता है घर की तरफ से कोई प्रॉब्लम आए, घर की तरफ से सपोर्ट ना मिले या कोई फैमिली प्रॉब्लम चल रही हो, उसको अपने जीवन पर, अपनी स्टडी लाइफ पर इम्पैक्ट ज़्यादा मत करने दीजिएगा। मैं समझता हूँ कहना आसान है, लेकिन देखिए आप अगर स्टूडेंट हैं तो आपके पास बहुत लिमिटेड टाइम है और उस लिमिटेड टाइम में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है और बढ़ता जाएगा। तो देखिए फैमिली प्रॉब्लम सबकी चलती है, कोई ना कोई किसी ना किसी चीज़ से ग्रस्त होता ही है। तो ऐसा दिख रहा है कि इस महीने इमोशनल लेवल पर, फैमिली लेवल पर कोई प्रॉब्लम चलेगी, उसका इम्पैक्ट अपने स्टडी लाइफ पर ज़्यादा मत होने दीजिएगा। कुछ स्पेशल प्रेडिक्शन इस महीने आ, कुछ नई अपॉर्चुनिटी आ सकती है आपके पास, कुछ कार्य जो अटक रहे थे वो पूर्ण होंगे और इसके साथ ही आपको अपने स्टडी को एक नए आउटलुक से देखने का मौका मिलेगा। कई नई चीज़ें इस महीने आप अपनी स्टडी लाइफ में इंप्लीमेंट होते हुए देखेंगे, करते हुए देखेंगे और एक फ्लेक्सिबिलिटी भी आपके पूरे व्यक्तित्व में दिख रही है जो एक स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा होता है। बस थोड़ा सा गुस्सा अवॉइड कीजिएगा। आपके इस महीने अपने सहपाठियों से या जो भी आपके निकटतम लोग हैं उनसे झगड़े बहुत होंगे, तो वहाँ पर नियंत्रण कीजिएगा, क्योंकि वो ऊर्जा आप अगर अपनी पढ़ाई में लगाएंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। सेहत की बात करते हैं। देखिए सेहत पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। कारण क्या है कि लग्न के स्वामी शुक्र वक्री हो गए हैं और पतित भी हो जाएंगे। भले ही पैसा दे दें, अपॉर्चुनिटीज़ दे दें आपको, लेकिन लग्न पे अगर वक्री ग्रहों का प्रभाव होता है, लग्न के स्वामी वक्री होते हैं या उनकी परिस्थिति बदलती है, जैसे बदल रही है, गिर रहे हैं वापस पिछली राशि में, जो आमतौर पर नहीं होता, तो ये महीना सेहत के लिए आपका बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। सेहत पर सबसे ज़्यादा काम करना है। सबसे पहले एक चीज़ कहूँगा कि अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा सुधार लीजिएगा, खाने पीने पर बहुत ध्यान दीजिएगा, कम खाना खाइएगा, बाहर का खाना नहीं खाइएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम्स को एग्रीवेट करेंगी। ऑलरेडी कोई दिक्कत चल रही है तो उसके कारण, इन सब चीज़ों के कारण और वो प्रॉब्लम बढ़ सकती है। लोअर बैक में बहुत दर्द रहेगा, नसों की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी, चेस्ट की प्रॉब्लम, कफ रोग, हार्मोनल प्रॉब्लम बहुत तंग करेंगे। जिनको हार्ट कंडीशन है, जिनको कोई भी हार्ट कंडीशन है, ये महीना बहुत आपको केयरफुल रहना है, क्योंकि अगर कोई हार्ट कंडीशन है तो वो चीज़ें बहुत कष्टकारी आपके लिए हो सकती है। ध्यान दीजिएगा, ये सारी चीज़ें बहुत तंग करेंगी, पेट के रोग बहुत तंग करेंगे। इसलिए मैं कह रहा हूँ अपने खान पीन पर इस महीने जितना नियंत्रण रख सकते हैं उतना नियंत्रण रखेंगे तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। जो शुरुआती दस दिन है यहाँ पे स्लीप डिसऑर्डर तंग करेंगे, पेट की प्रॉब्लम दोबारा तंग करेगी, डायबिटीज़ है तो परेशानी बढ़ेगी। बीच के दस दिन दोबारा स्लीप डिसऑर्डर दिख रहे हैं, कफ रोग बहुत रहेंगे, इन्फेक्शंस बहुत रहेंगे, पेट की प्रॉब्लम दोबारा रहेगी और जोड़ों का दर्द बहुत तंग करेगा। जो अंतिम दस दिन है यहाँ पर इंजरी हो सकती है, यहाँ पर कोई मानसिक विकार है वो बहुत परेशानी देगा, यानी कि डिप्रेशन आदि, ओसीडी आदि वो दिक्कत देगा। और इसके साथ ही यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपको शोल्डर के आसपास कोई प्रॉब्लम हो सकती है या फिर लोअर बॉडी में कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई इन्फेक्शन आदि आपको आ सकता है। तो सेहत को लेकर बहुत आपको सतर्क रहना है। उपाय की बात कर लेते हैं, क्योंकि सेहत थोड़ी सी नेगेटिव हो सकती है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, महीने के शुरुआती किसी भी दिन शिवलिंग का या तो दूध से या पंचामृत से अभिषेक करके महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करना है और मंदिर में आपको चावल और दूध का दान करना है। इसके साथ ही आपको किसी भी देवी मंदिर में जाकर कुछ श्रृंगार का सामान दान में देना है। माता का श्रृंगार होता है मंदिरों में, तो कुछ भी वहाँ पे उपयोग हो जाए या कुछ दक्षिणा देना है। और इसके साथ ही किसी भी देवी मंदिर में एक नारियल अर्पण करके चीनी का दान करना है। ये उपाय आप कर लेंगे तो अधिकतम चीज़ें हैं वो आपके फेवर में ही जाएंगी। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम।